कैसे हो आसा करता हूँ कि सांदार जवर्जस्त और जिंदावाद होंगे और अपनी पढ़ाई जारी रखे होंगे मैं मधन कुमार पाट साला टू फोर सेविन में आपका श्वागत करता हूँ बढ़ हैं बेतरीन क्लास लेके आ गए हिंदी गद्ध खंड की किसकी बिटा हिं हिंदी गद्ध खंड की क्लास किसकी टैंद की और कितने नंबर वाली क्लास है यह जो चैनल वाली क्लास है जवर्जस्त क्लास होगी और इस सेशन को अपने दोस्तों को जरूर सेर कर देना बेतरीन क्लास होगी और पहला जो टॉपिक है बिटा आपका क्या हिंदी गद्ध मित्रता पहला टॉपेग يرीक है मित्रता पहला τοपेग है मेरे लाल और शुरू करते हैं आज की पहली क्लास क्या है तो आचार रामचंद शुकल का थीक है जीवन पर्चेदेख लेंगे और outta यह देख लेंगे कब कब आया है 2014 15 16 17 18 19 20 22 23 यानि इतनी बार इनका जीवन पर्चे पूछा गया है किलिए भाईया कितनी बार पूछा गया है आप देख सकते 14 में 15 में यानि किसी भी ऐसे साल में इन्होंने छोड़ा नहीं है किसी ना किसी रिपीट होता रहा है रिपीट होता रहा है अचार रामचंद सुकल का ठीक है भाईया तो जीवन पर्चे कुछ इस पर कार से आएगा यदि जीवन पर्चे आता है तो आप डालेंगे हैडिंग जीवन पर्चे क्लियर है अचार रामचंद सुकल का जनम कहां एजूकेशन उनकी कृतियां यानि रचनाएं और उनके संपादन के कार क्या क्या थे ये मेन मेन हमको क्या करना है देखना होता है बिटा और आराम से आपका काम चल जाता है इसको आप अपनी भासा में भी लि पूरे नंबर पा सकते हैं इसा कोई दिकत नहीं है कि भाईया जैसा किताब में है या जैसे सर ने पढ़ा दिया वैसा का वैसा आपको करना है ठीक है भाईया तो चलते हैं इसका जीवन पर्चे देखते हैं मेरे लाल इनका क्या देखते हैं जीवन पर्चे देखते हैं क्ल क्लियर है कि अगउना नामक गाउं में हुआ था इतनी बाद क्लियर हो गई इनकी पिता जी का नाम चंद्रावली सुकला पिता जीá के नाम स्थां याद कर दो तो यूपी का कौन सा जिला मेरे लाल बस्ती जिला गाउं अगर आ रहा है तो गाउं का नाम भी आपको ध्यान रखना अगाउं इतनी बात मेरे किलियर है प्यारे चलिए भाईया किलियर है इनकी प्रारमिक सिख्षा दिख्षा अपने माता पिता के पास हुई बहुत बढ़िया चार वर्स की अवस्ता में सुकल जी अपने पिता के पास राठ जिला हमीरपूर चले गए ये राठ जिला हमीरपूर कहां पढ़ता है लाल ये भी यूपी में पढ़ता है कानपूर से क्यां नंट वह्यां के औरके करेंगे चले लोग विंदेभारेश किसम्तुनिका ऑफ की भी सब्सक्राइद कीरें हैंyard districts liar फैनल ने वहां जब चार वर्ष तैंके अफ्रारप्र नहीं हमें द्हान डखेंगे लिखा है 1892 में इनके पिता की न्यूकती मिर्जापूर सदर में हो गई मिर्जापूर UP में हो गई कानून गो के पतपर यानि इनके पिता कौन थे Revenue Inspector कानून गो थे भईया तैसील में क्याता है यह तैसील होती है राट तैसील में थे फिर इसके बाद कहा गए मिर्जापुर सदर्व की तैसील ठीक है ना भया तैसील में चले गए कानून को क्यों पतपर हुई जिस कारण सुक्ल जी के पिता के साथ मिर्जापुर आना पड़ा ठीक है यह मिर्जापुर चले गए इन्होंने high school, यह याद रखना high school की सिक्षा, high school की परिक्षा कहाँ पर की? मिर्जापुर जिले के mission school से उत्रिन की, school का नाम याद रखेंगे, mission school से क्या की भाईया? उत्रिन की, यानि high school, inter, और graduation, ये इनकी education आपको ध्यान रखना है, तो high school मिर्जापुर से करी, गड़त में कमजोर होने के कारण इनकी सिक्षा आगे नहीं हुई सकी, inter की परिक्षा के लिए इन्होंने विद्याले में प्रिवेस लिया, चलो देखतें, ले लिया, किन्तु अंतिम वर्ष की परिक्षा से पूर्व ही, विद्याले छूड गया, clear है, विद्याले छूड गया, बंगला, आदी भासाओं का ग्यान प्राप्ट किया, आदी भासाओं के इन्होंने क्या कर लिया, ग्यान प्राप्ट कर लिया, कुछ समय पस्था ये हिंदी सब्द सागर के लिए, के लिए वेतनिक सहायक के रूप में काशी आ गए ठीक है भाइया कहा अ गए कासी चले आए कासी बनारा साग है तता बाद में सुक्ल जी ने नागरी प्रिशाननी सभा ये याद रखना बाद में नागरी प्रिशाननी सभा पत्रीका का क्या किया संपाधन किया तो कहेगा बताईए आचार रामचन सुक्ल ने इस पत्रीका का संपाधन किया तो क्या बोलेंगे लाल आ नागरी प्रिशानन सभा का संपादन किया बाद में सुकल जी की न्युक्ति कासी हिंदू विश्विद्याले जिसे हम लोग आज बनारस हिंदू विश्विद्याले कह देते हैं तो कासी हिंदू विश्विद्याले में हिंदी के हिंदी के प्राध्यापक पद पर हो गई यानि ये क्या बन गए हिंदी के ये टीचर बन गए कहां पे कासी विश्विद्याले में बाबु स्याम सुन्दरदास के अवकास प्राप्त होने के पस्षाथ सुकल जी ने अध्यक्षपद को समाला किसको समाला अध्यक्षपद यानि इससे पहले कौन थे बावुस्याम सुन्दरदास थे इसी पतपरकार करते हुए दो फरवरी दो फरवरी 1941 इस भी मेंन का दिल का दौरा पढ़ने के कारण देहांत हो गया और देहांत कहा हुआ कासी बनारस में हुआ भईया कासी बनारस में हुआ जनम कहा हुआ था मेरे लाल तो जनम आपको याद रखना है जनम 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 यदि आप भूल गए तो दिक्कत आ जाएगी तो मृत्ति उई 1941 में कहां पर जहां पर ये अध्यक्षपद पर समाला था कासी विस्विद्याले में अब आपको भईया जनम कब हुआ था मेरे लाल तो जनम हुआ था 1884 को बस्ति जिले के अगाउना नामा गाउं में हुआ था तो जिला बस्ति मरे कहां पर इनकी मृत्तिव कहां हुई कासी में हो गई तो ये आपको अपनी भासा सहली में भी बहुत छोटा सा जीवन पर्चे लिख सकते हैं क्या क्या याद रखना है अचार रामचन सुकलु का जनम माता पिता बाता पिता का नाम प्रारंबिक सिक्षा प्रारंबिक सिक्षा ये अपनी भासा सहली में भी लिख सकते हैं ठीक है प्रारंबिक सिक्षा भासा सहली पत्रिकाव का संपादन इतना किलियर हो गया फिर इसके बाद में हम लोगे लास्ट सब्द होगा वो हो रहता है आपका लास्ट में जीवन पर्चे में रहेगा आपका मृत्यू, मृत्यू होगी बिटा क्या होगी? मृत्यू, तो मृत्यू आपको याद लखना 1941 सीजवी में इनका दिल का दोरा पढ़ने के कारण देहान थो गया बस इतना आपको अपनी भासा सहली में लिख दो एक भी नमबर आपको एक्जामनर नहीं काटेगा मेरे ला एक भी नमबर नहीं काटेगा या या याद रखना आगे आ जाती है आपकी रचना है क्या heading लगाएंगे heading लगा देंगे मेरे लाज रचनाएna эта ऩटिया रचनाएं ठीए? तो रचना क्या है सुकल जी? सुकल जी महांसहित्य कारत। इनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है इनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है डायरेक्ट लिख सकते हैं रचना है हैड़िग करके ये रहा ग्रंथा वalी ग्रंथा वली में इननुने क्या लिए रस मिमानसा चिंता मणी जैसी ग्रंथा वली भरमर गीत साराधी लिखा है। अब कर थैंगे हम सारे याद रखेंगे क्या तो इन में से दो याद रख लो चिंता मडी या ये कुछ दो लिख दो कहानी कहानी क्या लिखी इनोंने कहानी में लिख लो 11 वर्सों का समय हेडिंग डालेंगे कहानी और एक कहानी लिख देंगे 11 वर्सों का समय मेरे लाल लिख देंगे ठीक है इतनी बात के लिए रहे अब आ जाएंगे संपाधन में इन्होंने संपाधन कौन से किया तो हिंदी सब्द सागर अखरावट आखरी कलम आखरी कलम और नागरी प्रचानी सभापत्रिका का क्या किया शंपाधन किया था वो आपको पहले ही मैंने बता दिया तो हिन्दी सब्ध सागर रावत आखरी कलम इननोंने क्या क्या इनका शंपाधन किया तो आपने पहला हैडिंग हाड जीवनपर्चे क्या लगाएंगे हैडिंग जीवनपर्चे लगा देगेगे देखो कितना सोट वे आपको लिखना जीवन पर्चे लिख देंगे, जीवन पर्चे में आपको क्या क्या ध्यान रखना है, जीवन पर्चे में ध्यान रखना है, जन्मिस्थान, क्या ध्यान रखेंगे भईया, जन्मिस्थान, माता-पिता, माता-पिता का ध्यान रखेंगे, माता-पिता, प्रारंबिक सिक्षा, प्रारंबिक सिक्षा ठीक है प्रारंबिक सिक्षा का ध्यान रखेंगे प्रारंबिक सिक्षा का ध्यान रख लेंगे इतना आप लिखते चलेंगे प्रारंबिक सिक्षा प्रारंबिक सिक्षा के बाद पद किस पद पे ये तैनात हुए एक और लास्ट में आप क्या लिख दे सब्सक्राइब कोई थिक्कत नहीं हैं अपने सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोई दिखत नहीं होगी नहीं होगी ध्यान रिकने मेरी बात किलियरे भैया kes बढ़ते हैं, अलोचनाए, सुकल जी की अलोचनाओं के छेतर में तीन गरंध प्रकासित हुए, एक है रस्मी मांसा, त्रिवेणी और सूर्दास, क्या है वहिए, शूर्दास, कभी-कभी एक्जामनर क्या करता है, कहता है एक्जामनर की अचार रामचाद सुकल का जीवन पर आप चे लिखिये, और उनकी अलोचनाओं पर, क्या डालिए, प्रकास डालिए, नजर डालिए, इतना आजाता है, तो जीवन पर चे और के वल कहता है, तो आप सीधा डाइरिक्ट दियांगे, तीन गरंध की प्रकासित, एक है रचले न, रस्मी मांसा, त्रिवेणी और क् शूरदास लगा देंगे क्या लगा देंगे भ она compartir कर देंगे अगर अगर आप से पूछ देता है कि बताए अचार रामचन सुकल कारीवन पर्चा लिखिए और उनके संपाधन लिखी तो क्या लिखेंगे 11 वर्षों का समय क्लियर हो जाता है ये बात क्लियर है चलिए आगे बढ़ते अगला देखिए अब आ गया गद्धांस नंबर एक बेटा एक मैं प्रेक्टिस करा दूंगा और इसी प्रेक्टिस के अनुरूप आपको आने वाले गद्धांस की भी विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक उसद है हमें अपने मित्रों से ये आसे रखना चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों में से हमें द्रण करें दोसों और तुडियों से हमें बचाएंगे हमारे सत्त पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुस्ट करें जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे, तब वो हमें सचेत करेंगे, जब हमें हतोत्साहित होंगे, तब हमें उत्साहित करेंगे, यानि जब हम हतोत्साहित हो जाएंगे, तो हमें क्या करेंगे, उत्साहित करेंगे, सारांस ये है कि वे हमें उत्तम पूर्वक, उत्तमता पूर्वक जीवन, नि अच्छी मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद की सी वैद की सी निपुरता और परक होती है अच्छी से अच्छी माता की सी धैर और कोमलता होती है ऐसी ही मित्रता करने का प्रत्न प्रतिक पुरस को करना चाहिए यह पहला गद्दान्स है मित्रता का ठीक भाया आया है मोस्ट इ तोड़ी सी मेनत करने से यदि नंबर आ जाए तो भाईया मेनत कर ली जाती है मेनत कर ली जाती है मेनत का कोई सौटकट मत अपनाना मेरे प्यारे मेनत का कोई सौटकट मत अपनाना सौटकट अपना तो लोग है लेकिन कामयाभी आपको दूर होती चली जाएगी कामयाभी आपसे दूर होती चली जाएगी क्लियर है ना तो सौटकट मत अपनाएंगे हमने सारा पढ़ लिया अब आते हम उपर युक्त गद्धांस को पढ़कर निमलिखित प्रशनों के उत्तर दीजिए ठीक है भईया और गद्धांसों को पढ़कर निमलिखित उत्तरों को क्या दीजिए उत्तर प्रशनों के उत्तर दीजिए अब कहो भईया एक कुश्चन कैसे सॉल्व करेंगे मेरे लाल या त का बहिए हमें गदांस पूरा नहीं पढ़ना तो पूरा मत पढ़ो सीधा आप कुष्ण प्र आजाओ कुष्ण प्हेर घाएंगे लिखा है उपरो Swiss का संधर्व लिखुए क्या लिखा है कुष्ण आया गदांस का संदर्व लिखो एक बात ठीक है फिर कुश्चन नमबर दुख रहा है दूसरा कह रहा है गद्धान्स के रेखांकित अंसों की व्याक्या कीजिए ये आप अपनी भासा सैली में भी लिख सकते हैं जरूरी नहीं है कि जो मैं बताओं वो लिखो जरूरी नहीं है कि जो मैं बताओं वो बस आपको यदि अपनी भासा सैली आती है ना तो अपनी भासा सैली में लिख दो एक भी नमबर आपके एक्जामना नहीं काटेगा मेरे प्यारे क्लियर है तो देखते चलेंगे आगे का कुश्चन क्या है व्यक्ती को अपनी मित्रता से क्या उमीद करनी चाहिए अपनी मित्र से क्या उमीद करनी चाहिए एक मित्र को एक सच्चा मित्र किसे कहा जाता है या किसे कहा गया है अब इसकी व्याख्या आप देख लीजी पहले वाले कुश्चन की व्याख्या पहले वाले कुश्चन की व्याख्या क्या रहा है भाईया उपरोफ गद्धान्स का संदर्व लिखिए उपरोफ गद्धान्स का क्या लि इतने सब्द को लिखो गही यह जो भासा सैली यह जामनर को बहुत प्रभावित करेगी मेरे प्यारे कि बच्ची को ये पता है कि ये topic जो जो है किस पार्ट से लिया गया है मित्रता पार्ट से लिया गया है इस किस रचाइता रचाइता यानि लेखक आचार-Ram-Chand-Sukla जी हैं आपको उस topic के लेखक का नाम भी पता होना चाहिए इतनी यदि आपने लिख दिया तो आपको इतनी से बड़े ही प्रभावित जंग से लगता है कि बच्चे ने पढ़ा है समझा है लिखा है बहुत ही प्रभाव पढ़ता है एक्जाम दर पर मेरे प्यारे आगे बढ़ेंगे और इसका संदर्व ये रहा मेरे क्या रहा किया किया कहते हैं संदर्व लिखिए प्रस्तत गद्दान्स हमारी पाठ सुस्तक के गद्खंड के मित्रता पाठ से लिया गया है इसके रचाईता आचार रामचन सुकल जी है बात किलियर है चलिए भाईया कहेंगे किलियर आ गया आते दूसरी कुश्चन का अंसर अब आते हैं ब्याख्या पे आचार सुकल जी कहते हैं कि सच्चा मित्र दवा के समान है पड़ा है हमने गद्धान्स में मिला था बिलकुँ सही आप अपनी इसको भासा सहली में लिगे जिस यहां दवा की जगे औसदी भी कह सकते हैं कि सच्चा मित्र औसदी के समान है औसदी के समान आप अपनी भासा सेली का बेहतरीन ढंक से प्रियोग कर सकते हैं बढ़ियां भासा सब्दों का चैन करिए चेचे सब्दों का चैन करिए और लिग दीजिए जिस प्रकार अच्छी दवा लेने से रोग दूर हो जाता है वैसे ही सच्चे मित्र हमारे बुरे संस्कारों को बुरे आचरनों को बुरे आदते बुरे लक्षण बुरे लक्षण इनको क्या कर देते हैं मुक्ति दिला देते च्छडवा देते ठीके ना ऐसे भी लिख सकते आप कोई दिकत नहीं कि आप यह भासा सहली कौपी करिए मैं एक प्रारूप बता रहा हूं बिटा बस प्रारूप आप इसको अगला कह रहा है हमारी विचारों और संकल्पों को मजबूत बनाने में हमारी मदद करें जो हमारा टार्गेट है कि हमें यह करना है और उसके लिए हमें प्रेरित करें प्रेरित करें ठीक ना उत्साहित करें इसा मित्रव होना चाहिए ऐसा नहीं क्या रहे भाई यह तिमसे नहीं हो पाएगा यह रहने दो यह रहने दो जैसे आपका टार्गेट है कि भाईया हमें आगे चलके हाइ स्कूल में इतने पर्सेंट लाना है इंटर में इतने पर्सेंट लाना है आगे फिर हमें यह तैयारी करनी है तो ये ना कहे अरे रहने दे भईया रहने दो ऐसा मत कर पढ़ा पढ़ेंगे आसा आसानी से पास हो जाएंगे पास तो बेटा सब कोई हो जाता है पास तो सब कोई हो जाता है लेकिन अच्छी नमरों से पास होना अच्छी नमरों से पास होना एक पहतरीन बात है कि कम से कम य ता ये कैसा गए कि हाँ हमारे बच्चे ने क्या करी है मेहनत करी है सांदार जवरजस्त मेहनत करी है ठीक है ना ये आगे बढ़ते हैं अच्छे विचारला और हमें हर तरह की बुराईयों से बचाए हमारे मन में सच्चाई मर्यादा पवितरता की भावना उत्पन करें अगर हमें किसी वज़े से या लोब के कारण गलत मार्क पर चल पड़े तब हमारा मार्क दर्सन करें और हमें गलत राय पर चलने से देखो बने का ना इसको अपनी भासा सहली में चलने पर बचाएं यदि हम उदास हैं तो हमें उदास और हतास हो जाएं तो हमें प्रसाहित करें हैं बोलाना तत पर यह की वह हमें हर प्रिकार के सुंदर जीवन के लिए प्रेणिद करे क्या बात कहीं मित्रता का भाव क्या हुआ है मैंने तो यह लाइने पढ़े तो रोंगते खड़ें क्या खड़े हो गए रोंग्टी खड़े हो गए ऐसे भाव होने चाहिए मित्र के लेकिन ऐसा मित्र मिलता कहा है आज कल बता दो आपके अगर पास में कोई ऐसा मित्र हो ऐसा मित्र मिलना बड़े सौभग की बात है मेरे प्यारे बड़े सौभग की बात है शुदामा और किष्ण की मित्रता शुदामा और किष्ण की मित्रता example देखिए आप clear है ना ऐसे मित्र कहा है आप तो मित्रताओ के भाव ही बदल गए अर्थ ही बदल गए meaning बदल गए उनके मेरे प्यारे क्लियर है ना बहिया और ये इसका मित्रता का मतलब ये नहीं है कि एक पुरुस पुरुस एक पुरुस और एक महिला और एक महिला महिला की मित्रता का है बस मित्रता का भाओ ये है मेरे प्यारे अगले बढ़ दें लेखक सच्चे मित्र के गुण बताती है कहता कि सच्चा मित एक कुसल वैद की जाँए वह वही बात है चलिए आगे बढ़ते हैं चलिए लागर को तीसरे को अपने मित्र से यह हैं व्यक्ति को अपने मित्र अमिद करनी चाहिए लेको कुश्व तुसरा क्या एक सच्चा मित्र किसे कहा गया है तो तीसरे का कुश्चन नंबर एक और कुश्चन नंबर दो को सॉल्व करते हैं तीसरे का क्लिए भाईया तो पहला कुश्चन ये रहा ठीक है ये रहा व्यक्ति को अपने मित्र से ये उमीद करने क्या करनी चाहिए तो उमीद करेंगे बुराईयों और गलतियों से बचाकर मानवी गुड़ तथा अच्छे मारकवाट चलने के लिए पुरसाहिद करेंगे इसे आप अपनी भासा सहली में लिख सकते हैं कि व्यक्ति को अपने मित्र से यह उमीद करनी चाहिए कि उसे संकल्पवान धैरवान गुड़ी उ और गलतियों से बचाकर मानवी गुड़ तथा अच्छे मारकवाट चलने के लिए पुरसाहिद करने वाला वे हमें प्रेरिद भी करेंगे इसको अपनी भासा सहली में एक अच्छे मित्र के गुड़ लिख देना है कि हमें अपने मुत्र से क्या उम्मीद होनी चाहिए इस आगे आजाईए अगला तीसरे का दूसरे का आंसर ये रहा एक सच्चा मित्र उसे कहा गया है यानि एक सच्चा मित्र किसे कहा गया आंसर देखिए एक सच्चा मित्र उसे कहा गया है कि जो एक अच्छे डॉक्टर के समान हमारे यानि एक अच्छे वैद भी कह सकते हैं यह से हमारी बीमारी क्या हो जाती है दूर हो जाती है तो ऐसे हमारे मित्रता मित्र के भी होने चाहिए एक सच्चा मित्र के हमारे जो क्या है दुर्गणों को पैचाने और उन्हें क्या दिला दे मुक्ति दिलाए उसे एक मा के समान धैर और जो किसी भी समय को मलता ना छोड़े लाल, किलियर है मेरी बात, इदनी बात किलियर है, बताईए, किलियर है ना, किसी को समस्या, तो बताईए, समस्या नहीं है, तो कितना असानी से आपने इन गदान्स के अंसर दे दिये, ठीक है ना, और बेटा, अब हमारे चैनल पे, 80 दिन के लिए complete, तैयारी चल गारंटी है मेरे लाल, 90 दिन में तयारी बेतरीन हो जाएगी, जिन्होंने एक भी नहीं पढ़ा, जीरो है, तो इस कोर्स को जरूर देखें, परशेज करें, बैच स्टार्ट हो जाएगा बिटा, पाच नौंबर से, और ये कोर्स आपको पाच नौंबर से पहले ही खरीदन है, जिसकी फीस आपको कितनी है भाईया, जिसकी फीस आपकी ये 12th की है, 12th वालों की फीस है 500, 99 रुपे, और आपकी high school वालों की है कितनी, 499, 10th वालों की कितनी है, 499 रुपे, clear है, अब को भाईया, हमें discount चाहिए, discount चाहिए, तो discount के लिए बैटा, help, क्या लगा देंगे help 20 यूज करेंगे तो आपको यहां से discount मिल जाएगा 10th वालों को और अपने यदि कोई भाई बहन आपका 12th में पढ़ रहा है तो यहां पर भी आप 20% coupon अगर आप help coupon यूज करेंगे तो यहां भी आपको क्या मिल जाएगा discount मिल जाएगा clear है फिर आउंगा बार बार आउंगा बेतरीन क्लास ले करके और यह वीडियो अपने दोस्तों तक share जरूर कर देना फिर मिलेंगे एक धमाकेदार क्लास के साथ तब तक के लिए जैहिंद जैभारत